नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology के और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। इस वीडियो में बात करने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन के बारे में, जो कि है ICU vs CCU। ICU और ccu में क्या फ़र्क है, क्या अंतर है। जब भी मैं हॉस्पिटल में जाता था, पर्टिकुलरली हॉस्पिटल जाने से भी पहले, जब कोई टीवी पे पर्टिकुलरली लोग देखते हैं कि कोई भी पेशेंट को दिखाया जाता है तो उसके सामने एक मॉनिटर स्क्रीन है, तीन चार मॉनिटर स्क्रीन, एक ऐसे टीक बीप बीप होना और चीज़ें को दिखाना, तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड सेटअप लगता है। लोग सकते हैं ये क्या चीज़ है, ये क्या आ गया जिन चीज़ मार्केट में। तो जब भी हम देखते हैं तो पता चलता है कि नॉर्मल बेड तो ऐसा नहीं है। हॉस्पिटल का नॉर्मल बेड देखेंगे तो कुछ नहीं होता, एक सिंपल बेड रहता है बस, और कुछ नहीं रहता, ऑक्सीजन का सप्लाई रहता है बस। तो यहाँ पे ये फ़र्क क्या है? तो तब लोगों को ये एक क्वेश्चन है दिमाग में कि ICU, intensive care unit, CCU, cardiac care unit क्या चीज़ है, क्या अंतर है। और जब भी कोई पेशेंट को लिया जाता है, बहुत से हॉस्पिटल्स में अभी ये बिजनेस के तौर पे पेशेंट को ICU में रखकर ज़बरदस्ती ज़्यादा पैसा हड़प लिया जाता है। तो आपको ये समझना है कि ICU में क्या चीज़ है, ICU वाकई उतना डरावना फीचर है या नहीं, ccu उतना डरावना है या नहीं, और ये डिटेल चीज़ें के बारे में। ये वीडियो आखिर सबको अच्छा नहीं लगा, पसंदीदा वीडियो नहीं लगेगा, डॉक्टर्स को शायद अच्छा ना लगे या फिर नर्सेस को अच्छा ना लगे, मगर फिर भी मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आपको ये जानकारी देने के लिए कि ICU और ccu का सेटअप जो है उतना भी, पर्टिकुलरली ICU का जो सेटअप है, this is not that complicated at all. हाँ, नॉर्मल हॉस्पिटल बेड से वो कॉम्प्लिकेटेड है, नॉर्मल हॉस्पिटल बेड से वो अलग है। अब फर्क यही आता है कि मैं मेन डिफरेंस पहले बता देता हूँ, उसके बाद ये सारी चीज़ें को आपको क्लियर करता हूँ। देखो ICU ccu यहाँ पे पिक्चर में आपको दिखाता हूँ, ये ICU का कन्वेंशनल सेटअप है, ऐसा ICU दिखता है जहाँ पे ना नॉर्मल बेड के अलावा आपको क्या रहता है, ऑक्सीजन का सप्लाई तो नॉर्मल बेड के साथ आएगा, उसके साथ साथ आपको क्या आता है, कुछ एक्स्ट्रा मशीन्स रहता है। मशीन में क्या रहता है, मशीन में आपकी हार्ट बीट, हार्ट रिदम को मॉनिटर करना, वह उसके लिए इलेक्ट्रोड अटैच रहेगा आपकी चेस्ट पे, छाती पे। उसके साथ साथ ब्लड प्रेशर के लिए आपके बॉडी में ब्लड प्रेशर गेज अटैच रहेगा, उसमें मॉनिटर पे आप देख सकते हो ब्लड प्रेशर कितना आ रहा है, बॉडी में ऑक्सीजन सैचुरेशन कितना है वो भी आपकी उंगली में वो ऑक्सीजन सैचुरेशन मीटर अटैच रहेगा, वो भी एक मशीन के साथ अटैच रह के आपको दिखा सकते हैं, राइट। और उसके साथ साथ क्या रहता है, यहाँ पे वेंटिलेटर रहते हैं। वेंटिलेशन ज़रूरी होता है कुछ कुछ पेशेंट में जो अपने आप ब्रीथ नहीं कर पाते हैं, जिनको सेवियर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है, सेवियर रेस्पिरेटरी इलनेस है। और उसके साथ साथ क्या रहता है यहाँ पर वेंटिलेटर के साथ साथ डायलिसिस मशीन्स भी रहते हैं, जिससे अगर आपकी किडनी वीक हो चुका है तो किडनी ठीक से काम करे इसके लिए। तो ये सारे चीज़ मौजूद होना एक्स्ट्रा, और भी कुछ कुछ चीज़ें हैं, तो सारे मिलाकर आप इसको intensive care unit बोलते हैं। क्यों हम इसको intensive care unit बोलते हैं? क्योंकि यहाँ पर ये यूनिट है, जो सेटअप है, ये सेटअप के अलावा यहाँ पर बहुत सारे लोगों की कड़ी मेहनत रहता है।
24 घंटे forty eight hours doctors continuous monitor करते हैं, नर्सेज जो है कंटिन्यूअस मॉनिटर करते हैं, टेक्नीशियंस जो है कंटिन्यूअस मॉनिटर करते हैं। तो यहाँ पर हर एक प्रकार के टेक्नीशियंस जो कि related to that machine, related to that particular site है, highly trained physicians रहते हैं जो कि critical care एक्सपर्ट बुलाए जाते हैं, जो critical care पेशेंट और critically ill पेशेंट को डील करने के लिए स्पेशलाइज्ड ट्रेन किया जाता है। मतलब मानो किसी को trauma हो गया, एक्सीडेंट हो गया, पता नहीं चल रहा है कि कितने ऑर्गन डैमेज हो सकता है। जब भी कोई कहीं पे किसी भी पेशेंट को ऑर्गन डैमेज की संभावना होता है, या फिर कोई प-, मानो कि बहुत भयानक एक्सीडेंट हो गया तो हो सकता है कि ऑर्गन डैमेज हो जाए, कुछ ऑर्गन प्रॉब्लम हो जाए, तब ICU में रखा जाता है। या फिर ऐसे कोई पेशेंट जो critically ill हो, जिसमें कोई पर्टिकुलर ऑर्गन बहुत वीक हो चुका हो कि वो फंक्शन नहीं कर सकता, उस पेशेंट को ICU में रखा जाता है। और लोग पकड़ के चलते कि जब भी किसी पेशेंट को ICU में रख दे तो उसका जो बचने का चांस है वो घट गया। बिल्कुल ऐसा नहीं है, क्योंकि बहुत दफ़ा ये भी होता है कि सर्जरी के बाद जो है क्रिटिकल सर्जरी हो गया, मल्टीपल ऑर्गन में सर्जरी, ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन सर्जरी हो गया, या फिर न्यू, कुछ ब्रेन सर्जरी जहाँ पे बहुत डेलिकेट सर्जरी है, उसके बाद उस ऑर्गन को प्रोटेक्ट करना होता है इस हिसाब से कि हर एक मिनट आप उस बंदे को मॉनिटर करो, उस बंदे को ICU में शिफ्ट किया जाता है। तो पहले आफ्टर सर्जरी ICU में रखा जाता है 2-3 दिन या फिर 3-4 दिन, उसके बाद ICU से नॉर्मल बेड पे उसको ट्रांसफर किया जाता है। क्योंकि नॉर्मल बेड पे क्या है ना, पेशेंट को हम देख सकते हैं, पेशेंट को वहाँ पे भी केयर मिलता है, वहाँ पे भी जो नर्सेज हैं, डॉक्टर, वो केयर करते हैं, टाइम टू टाइम जाके वो करते हैं। मगर यहाँ पे वो पेशेंट को देख के, उनके साथ बात करके, उस सारे चीज़ को लिख के फिर से वो डिटेल्स एनालिसिस करके करते हैं, मेडिसिन देते हैं। आईवी होता है, इंट्रावेनस मेडिसिन ही होते हैं, मगर वैसे दिया जाता है। मगर ICU में पेशेंट ऐसा हाल में नहीं रहता है कि वो खुद बात करें, बहुत दफ़ा तो उनको होश भी, होश भी नहीं रहता। तो वहाँ पे पेशेंट के बॉडी में क्या चल रहा है उसको मॉनिटर में देखना बहुत ज़रूरी है, इसलिए ICU बनाया गया है। हर एक 4-5 प्रकार के मॉनिटर वहाँ पे कनेक्टेड है, जहाँ पे आप ऑक्सीजन सैचुरेशन देख सकते हो, जहाँ पर आप ब्लड प्रेशर देख सकते हो, जहाँ पर आप, आ, देख सकते हो कि, आ, हार्ट रिदम्स कैसा है, कोई कार्डियक एरिथमिया है या नहीं, ठीक है, टैकीकार्डिया, टैकीकार्डिया, ब्रेडिकार्डिया है या नहीं, ये सारी चीज़ आप देख सकते हो। सब कुछ देख के मॉनिटर करके उस हिसाब से ट्रीटमेंट दिया जाता है। इसीलिए आ, यहाँ पे ICU बोल के अलग यूनिट बनाया गया है, जहाँ पर लोगों की एक्सेस वैसे नहीं होता है जैसे कि नॉर्मल बेड में एक्सेस किया। नॉर्मल बेड में पेशेंट, अ, की जो घर की लोग होते हैं वो हर दिन में 2 घंटे या 3 घंटे का टाइम होता है, सुबह 1 घंटे शाम को 1 घंटे या सुबह 1 घंटे शाम को 2 घंटे देख सकते हैं। मगर ICU में जनरली वो कांच से बना हुआ ऐसे घर बनाया जाता है जहाँ से बाहर से आप देख सकते हो, मॉनिटर को भी प्रॉपरली मॉनिटर कर सकते हो कि बंदे की इंप्रूवमेंट हो रहा है या नहीं, वो भी चेक कर सकते हो। कोई अगर सेवियर ही respiratory ill पेशेंट आ गया जो, जो बहुत ही सांस फूल रहा था, जिसका जो सांस नहीं, ले नहीं पा रहे, तो उसको वेंटिलेटर चाहिए उस चीज़ को फिक्स करने के लिए, वेंटिलेटर पर रखा गया। उसके बाद नॉर्मली वो ठीक हो रहा है, धीरे धीरे इन्फेक्शन ऐसा फैल गया था, फिर धीरे धीरे ठीक हो रहे हैं, उसको आप मॉनिटर करके देख सकते हो। जो, जो एस पी ओ टू होना चाहिए, जो ऑक्सीजन का सेचुरेशन होना चाहिए ब्लड में, वो धीरे धीरे ठीक हो रहा है, बढ़ रहा है।
ये सारी चीज़ हम ICU में मॉनिटर कर सकते हैं, इसलिए इसको हम Intensive care unit बोलते हैं कि वो 24 घंटा चलता है और जो नर्स है सेंट्रल monitoring एजेंट रहते हैं वहाँ पर, वो सारे के सारे मॉनिटर को एक साथ मॉनिटर कर सकते हैं। एक जगह पे उसका फीड आ जाता है, वो देख के हर वक्त देखते रहते हैं कि कहीं पे कोई भी प्रॉब्लम हो तुरंत जाके उसको फिक्स करे। वहाँ पे हर वक्त फिजिशियन जो है मौजूद रहता है, वहाँ पर सर्जन मौजूद रहते हैं, हर कोई वहाँ पे मौजूद रहता है इसको ठीक करने के लिए। मतलब the whole work force is separated from the hospital, जो अलग से ICU यूनिट में काम करता है। ये होता है ICU यूनिट। इसलिए ICU यूनिट का जो चार्जेस है बहुत ज़्यादा लिया जाता है, क्योंकि वहाँ पे ना तो सिर्फ जो जो सेटअप है उसका प्राइस है, क्योंकि मैं आपको यही बताया कि वो उतना कुछ आपको सोचने लायक नहीं कि सेटअप जो वो वो उतना डिफिकल्ट नहीं है, मगर जो केयर देना पड़ता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका प्राइस बहुत हाई होता है, क्योंकि बहुत सारे डॉक्टर्स, बहुत सारे physicians, बहुत प्रकार के physicians वहाँ पे होना चाहिए, सारे के सारे फिजिशियन का टाइम की वैल्यू आपको देना पड़ता है, इसलिए उसका चार्ज जो है ज़्यादा होता है। अब बात करते हैं ccu के बारे में। ccu को बोला जाता है cardiac care unit. अब लोग बोलते हैं critical care unit, तो ICU जो Intensive care unit वही उसी को हम critical care unit भी कह सकते हैं, मगर ccu जो होता है वो होता है cardiac care unit. अब कुछ कुछ hospital में ICCU भी लिखा जाता है, राइट, तो उसको इंटेंसिव cardiac care unit बोलते हैं। तो cardiac care unit क्या है? तो Intensive care unit और critical care unit एक ही बात होता है, जहां पर हम इंटेंसिव मेजरमेंट्स लेते हैं हर एक मूवमेंट की, पेशेंट की हर एक ऑर्गन की मूवमेंट की, उसकी डिटेल्स लेते हैं, उस हिसाब से सेटअप है। Cardiac care unit स्पेसिफिकली उन पेशेंट्स के लिए बनाया गया है जो हार्ट के मरीज हैं, क्योंकि भारत में हार्ट की मरीजों के जो जो नंबर है वो बढ़ता जा रहा है और बढ़ेगा भी। अभी तो 30-35 साल की उम्र में लोगों को कार्डियक अरेस्ट हो रहा है, मतलब कि heart failure हो रहा है, स्ट्रोक भी हो रहा है ब्रेन की। तो ये सारी चीज़ आपको देख के ये जो ccu यूनिट होना बहुत आवश्यक हो गया है हर एक hospital में, और अब है भी। CC यूनिट में क्या होता है, cardiac care unit, यहाँ पे cardiac care मतलब आपकी जो हार्ट है उसके केयर की फुल बंदोबस्त किया गया है। यहाँ पे भी बॉडी की कुछ मॉनिटर्स होगा, जैसे कि आपकी heart beat monitoring, heart rhythm monitoring, उसके साथ साथ वो सारे चीज़ जैसे कि ऑक्सीजन के सप्लाई होना, सब कुछ यहाँ पे मौजूद होता है। Partial pressure of oxygen in the blood वो भी मौजूद है, सब कुछ मौजूद है। उसके अलावा भी यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा एक्सेसरी है जो कि हार्ट के लिए स्पेसिफिकली बनाया गया है। तो यहाँ पे जो एक्सेसरी फीचर्स है, मतलब जो चीज़ ICU में वो चीज़ तो cardiac care unit में है ही, उसके अलावा भी कुछ अलग अलग चीज़ें हैं जिसको हम, जैसे कि एक एग्जांपल इंट्रा एओर्टिक प्रेशर पंप और इंट्रा एओर्टिक बलून पंप, ठीक है। तो ये इंट्रा एओर्टिक बलून पंप एक ऐसा डिवाइस है जब कोई पेशेंट बॉडी में ब्लड पंप कर नहीं पा रहे हैं, बॉडी में ब्लड को पंप करना किसका काम होता है, हार्ट का काम होता है।
अब हार्ट वो ठीक से नहीं कर पा रहा है, हार्ट कमज़ोर हो, हो गया है, तो क्या होगा, उसके लिए वो काम हमको करना पड़ेगा, करवाना पड़ेगा। उसके लिए इंट्रा एओर्टिक बैलून पंप होता है, जो आपके आर्टरी, बॉडी में आर्टरी और वेन दोनों प्रकार के ब्लड वेसल्स है, उस आर्टरी के अंदर उसको इंसर्ट करके बैलून एक प्रेशर देता है, उस हिसाब से ब्लड को पंप किया जाता है। वो अलग से इसमें मौजूद है, जिसके लिए अलग से टेक्नीशियंस मौजूद होते हैं, यहाँ पर टेक्नोलॉजिस्ट मौजूद होते हैं यहाँ पर। उसके अलावा क्या होता है, डिफिब्रिलेटर्स। जब हार्ट काम करना बंद कर दे कुछ टाइम के लिए पेशेंट्स में, तो चार मिनट होता है हमारे हार्ट हाथ में, जब हार्ट काम करना बंद कर दे इमीडिएटली पेशेंट नहीं मरता है, क्योंकि ब्लड में ऑक्सीजन तब भी रहता है जो कि बॉडी को एक्टिव रख सकता है। तो हार्ट को अगर हम फिर से पंप करने में मजबूर करते हैं तो बॉडी फिर से वापस आ सकता है, पर्सन फिर से जो है ऑक्सीजन सप्लाई कंटिन्यू हो सकता है बॉडी में। तो इसके लिए अगर हार्ट पंप करना बंद कर दे तो सीपीआर तो प्रोवाइड किया जाता है। उसके बाद सीपीआर के साथ साथ डिफिब्रिलेटर्स चाहिए होता है। डिफिब्रिलेटर क्या होता है, इलेक्ट्रोड के साथ कनेक्ट किया हुआ है डिवाइस जिससे करंट एक पर्टिकुलर वोल्टेज में आपके हार्ट में अप्लाई किया जाता है, ताकि हार्ट उस वोल्टेज को अप्लाई करने के बाद, क्योंकि हार्ट बेसिकली क्या है, heart is nothing but a muscle, सारा काम तो ब्रेन देखता है। देखो सब कुछ बॉडी में जो होता है ब्रेन ब्रेन ही करता है, इसलिए brain is the biggest part. मगर उसके अलावा हार्ट का जो रोल है यहाँ पर, it's a role of a muscle. तो मसल को हम स्टिमुलेट कर सकते हैं किस चीज से, बाहर से कोई जो स्टिमुलस, जो स्टिमुलस यहाँ पे वोल्टेज, करंट, करंट डिफिब्रिलेटर के जरिए देते हैं तो हार्ट फिर से पंप कर सकता है, ब्लड को पंप करना स्टार्ट कर सकता है। इसलिए डिफिब्रिलेटर्स चाहिए, बहुत महंगा होता है, इसलिए डिफिब्रिलेटर इतना महंगा है, बाकी का सेटअप इतना महंगा होता है, इंट्रा एओर्टिक बैलून पंप महंगा होता है, सारी चीज़ यहाँ पे रहते हैं। उसके लिए प्रॉपर टेक्नीशियन चाहिए और कार्डियोलॉजिस्ट चाहिए होता है, यहाँ पर रेसिडेंट सर्जन चाहिए होता है जो वहाँ पर मौजूद रहते हैं, जो हार्ट की critically ill पेशेंट है उसको मॉनिटर करते हैं इन cardiac care unit. तो ICU intensive care unit ये बना है हर प्रकार की ऑर्गन की critical care लेने के लिए, और cardiac care unit बना है सिर्फ हार्ट की critical care लेने के लिए। यही मेजर डिफरेंस है बिटवीन ICU एंड CCU. हो गया, आई थिंक आपको पता चल गया होगा। आपके डिटेल में वीडियो यहाँ पे आप मैं critical care unit के वीडियो भी यहाँ पे आ, मतलब cardiac care unit के वीडियो भी यहाँ पे अटैच कर दूंगा, आप देख सकते हो डिटेल्स में। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब जरूर करना इस चैनल को, ताकि इस चैनल को बूस्ट मिले। और thank you for your support.